नवस्कार खबरों की खबर में आपका स्वागत है बिहार के चीफ मिनिस्टर नितीश तुमार की सारी प्लैनिंग फ्लॉप हो गई फेल हो गई क्योंकि पटना में जो विपक्षी एकता के नाम पे कोई बहुत बड़ी मीटिंग होनी थी 12 जून को वो कैंसल हो गया क्योंकि नितीश तुमार की हालत वैसे ही हो गई कि दूला तयार और बराती और पंडित ही नहीं पहुँचे सब लोगों ने कहा कि भई नहीं जाना और इसलिए आज ये खबर स्वयम मीडिया के सामने आकर मजबूरन देना पड़ा कि जो बारत तारिक की तथा कथित विपक्षी एकता की जो बहुत बड़ी मीटिंग होनी निति उसे कैंसल कर दिया गया है अब आगे कब होगा ये बात में हम लोग टैक करेंगे नितिश कुमार पीछले दरवाजे से प्रधान मंत्री बनने का सपना सजोए बैठे हुई थी पिछले दो महिने से नितिश कुमार और डिप्टी सीम तेजस्वी यादव ये हवाई जहां से घूम घूम के बिहार की गरीब जनता के पैसेक से ये राजनीती चमकाने में जुटे हुए थे दो मेहने की कवायत पूरी तरीके से डस्ट्रिमन में चली गई कोई रिस्पॉंसिबिल्टी लेगा बेरोजगारी इस कदर है इन लोगों की काम चोरी इस कदर है इन लोगों की कि आप ढंक से एक मीटिक नहीं बुला सकते एक साथ सबको बिठा नहीं सकते और परदान मंत्री बनने का सपना संजोई बैठे हुए बिहार में पुल गिरा है ये पुल नहीं एक सब्द में कहा जा सकता है कि भरस्टाचार का गढ़ बन चुका है नितिश कुमार ये सुसासन बाबु का बिहार सरकार क्या हुआ और किस तरीके से हाथ इधर इधर ऐसे वैसे करके मीडिया के सामने अपने खिली उड़ा रहे हैं नितिश कुमार जरा ये सुनिये करने वाले थे तो उसमें मैक्सिम लोगों का समर्थन आ गया था लेकिन एक का और हमको तो कर दिया जाए पिर हमने कॉंग्रेस पार्टी को कहा है कि आप लोग भी बात कर लिजिए और देख लिजिए उसके बात का जो डिट तैय होगा तब तो बारह वाला नहीं होगा तो बारह वाला उसके लिए कि बाप पटना में समझें देखिए बाप यह है कि सब को हेड़ को आना है आप कोई दूसरा रिप्रेजेंटिटी जबाएगा इट्शी नहीं इसे नहीं बाकी सब दो दूसरे सब पाटी के लोग भी कहने लगे कि म सब दो कहने लगे कि नहीं साफ यह ठीक नहीं होगा तो आना चाहिए तकल हम कहती है उनको कि ऐसा नहीं को दूसरा दिन होगा तो जो कोई डेट तैय होगा तो फिर बताएगा लाग छुपाने की कोशिस कर रहे है यह से यह से करके लेकिन मुझ से निकली कि कोई आई नहीं रहा था कोई क्यों नहीं आ रहा था क्योंकि सुरुवाती दोर से ही ममता बरर जी ब्लैक मेल कर रही थी नितिश कुमार को लगा कि कोई ऐसा खेल खेल दिया जाए कि जिससे हम उने मना कर दिया जूट बोल रहे हैं मीडिया के सामने राहुल गांदी ने सबसे पहले कहा कि मुझे नहीं जाना फिर भी आस बंधी हुई थी खड़के जी आ जाएंगे कॉंग्रिस पार्टी ने कहा कि खड़के भी नहीं जाएंगे हम अपने किसी बी ग्रेट के किसी नुम लाडू में उन्होंने भी कह दिया राहु गांदी नहीं आरे तो फिर जाके क्या करूगा उन्होंने कह कि मैं बारत-ारी तारिक को वैस्थ हुग ऑपक्रे दो मेहने से जगह जगह जा रहे ते घुम उसके बाद तुमने तारिक तै की तब ये समझ में नहीं आया था सब ने हामी भरी उस तारिक के उपर तब तो ये तारिक तै किया गया और तारिक तै करने के बाद पटना में होडिंग से लग रहे थे नितिस कुमार प्रदान मंतरी हैं सुसासन बाबू कटा होट तैयार वहां क्या होगा नहीं होगा सारी योजनाए साथ दिन ही तो बचे हुए थे और उसके बाद कॉंग्रेस पार्टी ने जटका दिया इसकी इंसाइड स्टोरी में आपको बताओंगा आपको समझ में आजा कॉंग्रेस पार्टी ने क्यूँ नितिस कुमार को भी चौरहे पे बेजित कर दिया लंगी मार दी गिरपड़े राजनितिक मैदान में पूरी तरीके से नौकड आउट नितिश कुमार की सारी कलाबाजी तो स्टैलिन ने कहा कि मैं नहीं आऊंगा मैं वेस्थ हूं खबर आ गई अर्विद केजवाल ने भी कहा कि मैं भी नहीं जाना यह बेकार की मीटिंग है मैं तो अपना 11 तारीक रामिला मैदान में अपने आपको प क्लियर कर चुकी है कि 511 सीटों के उपर मैं लड़ूंगा चुनाओं लड़ूंगा और मोदी भरसिस अर्विंद केजरिवाल होगा चुनाओं कोई तीसरा चेहरा नहीं चाहिए तो उसने भी मना कर दिया सितारा मियचूरी ने भी कहा बयान देकर के कहा कि यह बेकार की करनी है वहां हमें कॉंग्रेस पार्टी से लड़ना है तो अभी इसके बारे में बैठ करके चर्चा करने से बहतर यह होगा कि एक बार सब लोग अपने अपने हिजाब से चुनाओं लड़े और चुनाओं के नतीजों के बाद क्या कॉंबनेशन बैठता है तब यह भी पक बी-ार-स के लीडर के-सी-ार से मिलने उसमें तो हामी भरती लेकिन उनके उनकी भी खबर आगे कि वो भी नहीं आ रहे अजीब कहानी है यह दो मेरे सिकर कर रहते हैं जब सब लोगों ने इस तारिक पे रिजा मंदी दे दी उसके बाद फिर आपके साथ यह खेल कैसे हो गय यह कहतेने से काम चल जाएगा कि मैं रहुल गांधी नहीं आ रहे हैं वही सारे लोगों ने हामी भरी थी अब क्यूं एक-एक करके सब बाहर जा रहे हैं पटनाएक साब की पास आप गए उन्होंने साफ मना कर दे कि मैं नहीं आओंगा तो भई आ कौन रहा था कहां है विपक्षी एकता यह नितिस्ट उमार को हर पांच साल में लोग सबाद चुनाओं से पहले यह जो दौरा आता है उनको हर बार जो है इस तरह की मीटिंग्स करने क्या आवर सकता हो जाती है गूगल कीजी आपको हर जगा मालूम चल जाएगा किस तरीके से यह कभी सोशलिस्टों के नाम पे कभी एंटी बीजेपी एंटी कॉंग्रेस गडबंदन बनाने के जुगार में तो यह काम इनका चल रहा था अब जब कोई आई ने रहा था तो सर्धावार क्यों आते सर्धावार उदर अड़ानी से मुलाकात कर रहे थे पर सो तो यह जो पूरी के पूरी जो कभाय थी वो शुर्वा थी से ही पंक्चर हो गए क्यों कैंट कॉग्डरेस पार्टी ने नितीस कुमार की न बिहार का, किस तरह से ये भ्रसचार का पुल गिर रहा है, किस तरह से दिन दाहरे वहां टकेती हो रही है, रेप हो रहा है, किड्नैपिंग हो रही है, अब रात का धंदा सुरू हो गया है, तो आदमी कौन आपके साथ ख़णा होगा? रिजन कॉंग्रेस पार्टी पहले समझ चुकी थी, कि ये लोग करना क्या चाह रहे हैं, पत्ना में मीटिंग हो और 12 जून को हो, ये क्यों ते किया गया? ये ममता बर्रजी के दिमाग के उपस थी, वो कॉंग्रेस पार्टी को नीचा दिखाना चाह रहे थी, और ऐसे वक्त में ये मीटिंग भुलाया गया, और ये क्या कहा गया था? कहा ये गया था कि बहीं देखिए, बिहार और खास करके पटना, ये तो आंदोलन की भूमी है, जेपी आंदोलन हुआ था, कब हुआ था? पांच जून 1974, और ये पूरा महिना बड़ा इंपॉर्टेंट है, यही 25 जून को इंद्रा गांदी ने इमर्जिंसी लगाई थी, और ये मीटिंग किसले की जा रहे है, डेमोकरसी को बचाने के लिए, और ये बताते हुए कि ये आंदोलन की भूमी है, जेपी आंदोलन तो किसके खिलाब हुआ था, कॉंग्रेस पार्टी के खिलाब, जब तरक है, आप कॉंग्रेस पार्टी को जलील करने के लिए, मीटिंग बुलाएंगे, और ये एक्सपेक्ट करेंगे, कि राहुल गांदी आ जाए, इतने दबाब में तो हैं नहीं वो, वो ताल ठोक रहे ह से बैठ करके, कि अभी आने वाले जो करनाटक की तरह हम राजस्थान, मदप्रदेश, 36 गल में हम बीजेपी को अकेले धूल चटाएंगे, वो कह रहे हैं कि भाई, 2024 में जब मेरी सरकार आएगी, तो मैं ये करूँगा, वो करूँगा, वो तो अपने आपको डिकलेर कर चेंज कर दो, तो ये जो कॉंग्रस की दादागिरी है, वो थोड़ी सी कम हो जाएगी, तो पहली सर्थ तो ये थी, वह पटना करो, और इसी महने करो, और इस नाम पे करो, कि पटना तो जेपी आंदुलन की भूमी है, दूसरी सर्थ, कि जहां जो मजबूत है, वहां वही लड़ेगा, ये जो नितियस कुमार, ये जो मुंगरी लाल के हसीन सपने लगर के घूम रहे थे, कि बीजेपी को सौ सीटों के अंदर हम लोग रोग देंगे, उसका फार्मूला क्या है, वो फार्मूला बहुत सिंपल है, कि जहां जहां नॉन कॉंग्रेस पार्टी लड़े, और बाकी सारे लोग वामपंथी, कॉंग्रेस पार्टी ये सब ममता बनलजी को सपोर्ट करे, बिहार में नितियस कुमार लड़े, आरजेडी लड़े, बाकी कोई न लड़े, कॉंग्रेस पार्टी उसके समर्थन में खड़ी हो जाए, मजबूती जहारखंड में जहारखंड मुक्ती मोर्चा की है, तो वो सारे सीटों पर लड़े, कॉंग्रेस न लड़े, यूपी में अखले स्यादव सारी सीटों पर लड़े, लेकिन कॉंग्रेस पार्टी एक भी सीट पर न लड़े, बेवकुफ है कॉंग्रेस पार्टी, आप इस तरह के प्रप्रो को मैं याद दिलाना चाहूंगा जिस दिन केजरिवाल से मिलने के बाद अगले दिन राहूल गांधी और खड़के साहब से मिलने नीतिष कुमार गए थे उत्दी ने हमने कहा था कि भी तेजिस्वी आदब कहां गायब हो गया है क्योंकि तेजिस्वी आदब को मालूम चल ग समार को बास के पेड़ के ऊपर भिठा दिया और सीड़ी लेके भाग गये सारी तैयारी हो गई सब कुछ जो है वो रेडी हो गया इस्टेज सज गया वेन्यो फिक्स हो गई मीडिया प्रचार प्रसार सब जोर सोर से हुआ कटाउट होडिंग सब के ओर्डर दे दिये गये और आखरी मौके पर कह दिया गया वह हम नहीं आएंगे यह जो विपक्ची एक्ता का ढोल की ये कैसे होगी एक्ता कि वहाँ अडानी अडानी का ढोल बजा रहे है रहा हुए और यहाँ रात में चुरी-चुरी चुपके-चुपके सरत पवार जो है वो अडानी से मीटिंग कर रहे है सावरकर को आप गालिया दे रहे हो और उदर उदव ठाकने बोलते हैं कि सावरकर हमारे देवतुली है आप स्टैलिन को नहीं मना पाते आप वामपंथी को मना नहीं पाते आप कॉंग्रेस को नुकसान पहुचाने के लिए कॉंग्रेस के नाम पे विपक्षी एकता का नाम लोगे तो कॉंग्रेस पार्टी भी बेपूप लोग रही बैठे हुए हैं तो कॉंग्रेस ने कर दिया खेल और नितिस बाबू हो गय फेल नितिस तुमार को के पुल के गिरने के बाद बयान बाजी कर रहे हैं ये देश और देश की जनता के ऊपर एक घटिया मजाक है आप देखते रहे कैप्टिल टीवी हमारे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद झाल